हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर AMU Jamia 2024 में एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं, जैसे कि आपको मैंने पहले के लेक्चर में बताई है कि डेली बेस पे जो हमारा जीके जीएस में खासकर पाँच करंट अफेयर, पाँच हिस्ट्री, पाँच ज्योग्राफी, पाँच पॉलिटी एंड पाँच इकोनॉमी, उस सीरीज को आज फिर से हम कंटिन्यू करते हैं। क्वेश्चन काफ़ी सेलेक्टिव है और टोटली एंट्रेंस ओरिएंटेड है। साथ ही इस क्वेश्चन के सोल्व करने के साथ साथ हम आपको गाइड भी करेंगे कि जामिया में किस टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं, वो भी आपको बताते चलेंगे। चाहे आप किसी भी कोर्स में एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं, सभी में आपको ये हेल्प करने वाला होगा। कई बार स्टूडेंट पूछ रहे होते हैं इस वजह से। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैंने जो है डायरेक्ट जो है अभी, अच्छा मैं बता दूं कि अभी करंट अफेयर में डायरेक्ट हम अक्टूबर मंथ यानी अक्टूबर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से लिया है और ये इसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन फर्स्ट ये है कि what is the India rank in the global hunger index 2023। 2023 के हिसाब से ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया का क्या रैंक है वो आपसे पूछा जा रहा है। मे बी आपसे पूछा जा सकता है वर्ल्ड हैप्पीनेस या हो या फिर ग्लोबल हंगर इंडेक्स हो, इसमें पूछा जा सकता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन फर्स्ट होगा एक सौ ग्यारह one one triple one. Next question पे आते हैं। अगला क्वेश्चन रिसेंट में ये अपडेटेड वर्जन में है, कह सकते हैं। कह रहे हैं what is the name of India first semi high speed regional rail service. Regional rail service है जो कि काफ़ी हाई स्पीड के साथ, ये बल्कि मेट्रो की तरह है। ये कहाँ स्टार्ट किया गया है पहला, दूसरा इसका नाम क्या है। तो हालांकि क्वेश्चन के हिसाब से तो आपसे नाम पूछ रहे हैं, जैसे फास्ट एक्स हो गया, ग्रीन रेल हो गया, रैपिड एक्स हो गया, इंडिया एक्स हो गया, एस हो गया। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, रैपिड एक्स। बेसिकली ये जो रेल सर्विस जो है वो आपके दिल्ली से मेरठ, मेरठ से गाज़ियाबाद के लिए ये चलेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये कह रहा है कि which of the following sports has been included in the summer Olympic 2028। 2028 में जो ओलंपिक होने वाला है उसमें कुछ नए को खेल को भी ऐड किया गया है। हालांकि इसमें अगर देखा जाए तो आंसर तो सारे होंगे, लेकिन ये जो पॉपुलर रहा है वो क्रिकेट रहा है, क्योंकि क्रिकेट को काफ़ी काफ़ी वक्त से सेपरेट रखा गया था। तो ऐसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा, लेकिन कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि सिर्फ क्रिकेट दे दे, क्योंकि क्रिकेट को भी ऐड किया गया, साथ में फ्लैग फुटबॉल और बेसबॉल को भी ऐड किया गया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कह रहा है which is the first women police station in the country to get I S O certificate. I S O certificate इनमें से किस वुमेन पुलिस स्टेशन को मिला है या सर्टिफाई सर्टिफाइड के लिए सर्टिफिकेट मिला है, अप्रूवल मिला है, वहाँ पे सिर्फ वुमेन ही सब कुछ वर्क कर रही हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन ए होगा, वुमेन पुलिस स्टेशन भोपाल में जो है वहाँ पे आ, उन लोगों को जो है या उस स्टेशन को आईएसओ सर्टिफिकेट मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहे who is the chief election commissioner of India. अभी ऑलरेडी आप देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं इलेक्शन चल रहा है और इलेक्शन से रिलेटेड आपको पूछना तय है। मैं यहाँ पे एक ऐड कर दूँ कि इलेक्शन कमीशन तो अलग है, इलेक्शन ऑफ इंडिया के बारे में किस आर्टिकल के अंदर पढ़ते हैं। आ, वैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज के टाइम में जो है वो आपका ऑप्शन है राजीव कुमार है। अब हम यहाँ पे बेसिकली आज सिर्फ पाँच ही लिया है, मैंने पहले ही कहा कि पाँच पाँच क्वेश्चन रहेंगे।
अब जैसे यहाँ से हिस्ट्री का सेक्शन स्टार्ट कर रहे हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन कह रहा है कि Akbar son and successor Salim on the becoming the emperor assume the name of, यानी अकबर का बेटा नाम क्या था वो आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन है जहांगीर या फिर जहांगीर आलमपनाह या जहांगीर आलमगीर या नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर, यानी कि उसका बेटा का एक्चुअल नेम क्या था वो आपसे पूछा जा रहा है अकबर का। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा, नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, यहाँ पे ये कह रहा है the Mughal queen whose name was inscribe on the coins and, and on all royal forms as well as attach to the imperial signature was, यानी कि मुगल की ओर से एक क्वीन थी जिसके नाम, अ, जिसका सिग्नेचर जो है कॉइन पे छापा गया था, वो इनमें से कौन थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन सेकंड नूर जहाँ थी, यानी बी जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी one of the important question में से एक है। कह रहे an ambassador of the British king James first who secure favourable privilege for the East India Company from emperor Jahangir, यानी कि ब्रिटिश, ब्रिटिश की ओर से किंग जेम्स फर्स्ट जो था उनको काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रीट किया गया था। किसके टाइम में? जहांगीर के टाइम में। ये पूछ रहे हैं कि वो था कौन जो एम्बेसडर भेजा गया था किंग जेम्स फर्स्ट के द्वारा, या फिर ऐसे समझिए कि किंग जेम्स फर्स्ट के द्वारा एम्बेसडर इंडिया में भेजा गया था, जिनको ईस्ट इंडिया कंपनी के बिहाफ में इंडिया आए थे और जहांगीर की ओर से एक बहुत अच्छे से उसको welcome किया गया था, वो उनमें से कौन थे? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो option Thomas Roe C would be the correct answer होगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन पहले देख लीजिए। कह रहा है Mughal painting reach its zenith during the reign of, यानी कि मुगल का पेंटिंग जो है किसके टाइम में बिल्कुल पीक पे था? ऑप्शन है अक-, अकबर, जहांगीर या फिर बोथ ए एंड बी या फिर शाहजहां। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। ये तो चलिए मुगल पेंटिंग के बारे में पूछा आपसे, अ, golden period of, uh, sorry, golden period of literature या गोल्डन पीरियड ऑफ आर्किटेक्चर आपसे पूछा जा सकता है। एक तो लिटरेचर आर्किटेक्चर बोला, दूसरा लिटरेचर, इन दोनों का आपको आंसर बताना है। गोल्डन ईरा ऑफ लिटरेचर किस मुगल रूलर के बारे में जानते हैं, किस मुगल रूलर के टाइम में बिल्कुल पीक पे था लिटरेचर, और किस मुगल एम्पायर के टाइम में golden era of architecture peak पे था, वो आपको आंसर करना है क्योंकि ये सवाल पूछे जा सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कर the son of Shah Jahan who studied the New Testament, the writing of Muslim, the Vedanta philosophy, Upanishad etcetera and sought to find a meeting point between Hinduism and Islam. देखिए इतना डिटेल में इसलिए ताकि आप ये समझ सकें कि उन्होंने जो है फिलोसफी पे वर्क किया था, उपनिषद पे भी वर्क किया था, इनमें से कौन था। तो फिफ्थ का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन Option A would be the correct answer होगा दारा शिकोह। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कह रहा है the only Hindu noble at the court of Akbar to accept the Deen Ilahi. देखिए क्वेश्चन घुमा सकता है ये, वो थोड़ा बोलते ना कि ऐड ऐड भी कुछ कर सकता है, बट आप ये नोटिस करिए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। अलग बात है कि ये सारे हिंदू नोवेल ऐड हो रहा है या कोर्ट ऐड हो रहा है, बट इनडायरेक्ट में आप डायरेक्ट समझ सकते हैं कि हाँ भाई दीन इलाही किसने एक्सेप्ट किया था, अकबर के द्वारा जो रिलीजन चलाया गया था। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, बीरबल होगा। आते हैं एक अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कह रहा है कि the Pallava ruler who build the famous Kailash temple at Kanchi and the Shore temple at Mahabalipuram was. तो किनके द्वारा ये, ये दो टेम्पल जो है बिल्ड किया गया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन फर्स्ट होगा, अ, नरसि-, नरसिंह वर्मन सेकंड। ये मैंने हिस्ट्री का पोर्शन आपको दिखाया। अब हम सीधा पॉलिटी पे चलते हैं। यहाँ से अब जो है हम इंडियन पॉलिटी या भारत के संविधान, वहाँ से पाँच क्वेश्चन लेंगे जो कि टोटली सेलेक्टिव होगा। कह रहे which of the following appointment is not made by the president of India. इनमें से किनको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट नहीं करते हैं? तो chief of army, speaker of the Lok Sabha, chief justice of India, chief of the air force. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा B would be the correct answer होगा, speaker of the Lok Sabha. Speaker of the Lok Sabha को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट नहीं करते हैं, बट इसके अलावा जो है, अ, जैसे चीफ ऑफ आर्मी हो, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो, chief of the air force, इन सबको प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। स्पीकर ऑफ द लोकसभा तो सिंपल सी बात है, लोकसभा के एम पी जो होते हैं इन सब मिलकर ही इनको इलेक्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कर who appoint the prime minister of India. Bharat के प्रधानमंत्री को अपॉइंट कौन करता है वो आपसे पूछा जा रहा है। हालाँकि जिसकी मेजोरिटी होता है उसी का ही पीएम होता है या सीएम होता है, पहला जिसकी मेजोरिटी होगी। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। अ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इन केस अगर मान लीजिए, सपोज अगर मान लीजिए आपसे मैं सिचुएशन जानना चाह रहा हूँ कि सपोज कोई सीएम है और वो मेजोरिटी पार्टी से था बट बाय डिफ़ॉल्ट वह इलेक्शन हार गया, उस केस में उसके साथ क्या होगा कि वो फिर से वो सीएम बन सके, वरना हो सकता है कि उसको सीएम पोस्ट पे हटा दिया जाए। तो आपको इसका आंसर मेंशन करना है डिटेल में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहे the first women governor of states in free India. आज़ाद भारत के पहले गवर्नर, महिला गवर्नर के बारे में आपसे पूछ रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन सी यानी कि सरोजिनी नायडू। और यहाँ तो चलिए गवर्नर पूछ दिए, फर्स्ट फर्स्ट वुमेन गवर्नर। अगर फर्स्ट सीएम पूछ लिया जाए, फर्स्ट सीएम, तो उसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी जो मैं मेंशन कर रखूँ, मिसेस सुच-, सुचेता कृपलानी, ये करेक्ट आंसर होगा। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये कह रहा है कि minimum age required to contest for presidential election of India. Bharat में अगर प्रेसिडेंट बनना है तो मिनिमम कितना, अ, एज लिमिट पूछा जाता है, मिनिमम कितना एज होना चाहिए। करेक्ट आंसर जो होगा इसका ऑप्शन सी होगा। अब आपसे मैं पूछूँगा लोकसभा में अगर किसी को एमपी बनना हो उसके लिए मिनिमम एज कितना है, और अगर एमएलए बनना हो, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर बनना हो, उसके लिए एज कितना रखा गया है वो आपको कमेंट करके बताना है, क्योंकि यूजुअली सवाल ऐसे ही पूछे जाते हैं। इस बीच मैं ये भी आपको इन्फॉर्म करते चलूँ कि जिस भी कैंडिडेट्स को आज लास्ट डेट है, जिस भी स्टूडेंट को ज्वाइन करना हो, 10 डेज़ crash course के नाम से चल रहा है, आप उसमें ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल मेंशन है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे कह रहा है the charge of impeachment against the president of India for his removal can be prevent by, मतलब ये कहना चाह रहा है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का इम्पीचमेंट कहाँ से स्टार्ट होगा। Both house of the parliament, speaker of the Lok Sabha and chairman of Rajya Sabha, Rajya Sabha Lok Sabha. देखिए प्रेसिडेंट का जो इम्पीचमेंट जो होता है ना, वो आपके लोकसभा से भी हो सकता है, राज्यसभा से भी हो सकता है। बट अगर वाइस प्रेसिडेंट की बात करें तो इसका जब भी इम्पीचमेंट स्टार्ट होगा तो वो होगा आपका राज्यसभा से, यानी आर एस से ही स्टार्ट हो पाएगा, लोकसभा से नहीं होगा। बस राज्य लोकसभा में जाके अप्रूवल के लिए जा सकता है वहाँ पे, पर पहले जो है वाइस प्रेसिडेंट का राज्यसभा से ही स्टार्ट होता है। लेकिन प्रेसिडेंट के लिए ऐसा कोई कंडीशन नहीं है, वो लोकसभा राज्यसभा दोनों जगह से स्टार्ट हो सकता है। ये पॉलिटी का रहा सेलेक्टिव क्वेश्चन। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कह रहे हैं which of the following river rivers falls into the Arabian Sea, यानी अरेबियन सी की ओर से इनमें से कौन सा रिवर है जो फॉल करते हैं या जाते हैं। आपको दो टाइप के हैं सवाल बनने के चांस है, एक तो ईस्ट फ्लोइंग रिवर, दूसरा वेस्ट फ्लोइंग रिवर, तो इन दोनों को देख लीजिएगा। चलिए मान लिया अरेबियन सी पूछ दिया, ऐसे भी तो पूछ सकता था कि भाई ईस्ट साइड में कौन सा रिवर फ्लो करता है, दूसरा वेस्ट साइड में जैसे आपसे बे ऑफ बंगाल हो गया या बे ऑफ बंगाल हो गया, इसके अलावा यूजुअली ये इस टाइप का, या फिर कच्छ की ओर जो, जो रिवर फ्लो करते हैं, इस टाइप के भी आपसे पूछे जा सकते हैं, या ऐसे ही सवाल पूछे जाते हैं रिवर से अगर पूछा जाता है तो। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा, माही और नर्मदा नर्मदा रिवर, इवन ताप्ती रिवर, ये तीनों रिवर जो कहीं ना कहीं अरेबियन सी यानी अरब की ओर फ्लो करते हैं, ईस्ट से वेस्ट की ओर। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है Bharatpur bird sanctuary situated in which Indian state, यानी भरतपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ सिचुएटेड है वो आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा। एक मैं फिर से कहना चाह रहा हूँ यहाँ पे कि आप जो है नेशनल पार्क्स या नेशनल बर्ड सेंचुरी से रिलेटेड कोई भी एक यूट्यूब वीडियो देख लीजिएगा और उससे अपना कंटेंट रेडी कर लीजिएगा, क्योंकि उससे एक सवाल आपके पूछे गए पूरी चांस, पूछने का पूरी चांस है। एक रिवर बता दिया, एक नेशनल पार्क बोल दिया, ये दो टॉपिक यहाँ से बन रहा है आपका। नेक्स्ट पे आते हैं, कह रहा है which mountain range separate north and south India. In north India और साउथ इंडिया के बीच में कौन सा ऐसा रेंज है जो दोनों को डिवाइड करता है, सेपरेट करता है, अलग करता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन जो होगा वो सी होगा, विंध्य रेंज ने, विद्या सॉरी विंध्य रेंज। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये कह रहा है कि which is the Asia largest fresh water lake, इनमें से एशिया का लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन है Wular lake, Dal lake, Anupam lake, none of the above. इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा, वुलर लेक जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि in which state is famous for Jog Falls located, Jog Falls कहाँ लोकेटेड है इनमें से। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन ए कर्नाटका में होगा।
अभी तक अगर बात करें तो मैं थोड़ा सा एक एनालिटिक दे दूँ यहाँ पे कि मैंने फ्रेश वाटर ऐसा रैंडम सवाल किया है। मैं आपको यहाँ पे ऐड कर दूँ कि मिसलेनियस पार्ट है अरिहंत या लूसेंट में लास्ट के दस पेज के अंदर, उसको आप ज़रूर याद कर लीजिएगा, उससे आपके दो से चार सवाल ज़रूर बनेंगे जामिया के एंट्रेंस में। बाकी तो ये कि हम आपको इधर गाइड कर रहे हैं। P Y Q analysis political का किया था, उसको देख लीजिएगा और सेम पैटर्न पे आप ज्योग्राफी या बीबी का भी करा दीजिएगा। इसके अलावा कोई भी डाउट्स क्वेरी होता है कमेंट कीजिए। आप लोग के लिए मॉक टेस्ट भी लाया गया है, जिस भी कैंडिडेट्स को मॉक टेस्ट सिर्फ पार्टिसिपेट करना है उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक गूगल फॉर्म रेडी किया, आप उसको डिटेल चेक करके एक बेसिक रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे करके आप सबमिट कर दीजिएगा। जो मॉक टेस्ट स्टार्ट होगा 26 April से स्टार्ट होगा। जिस भी कैंडिडेट को ज्वाइन करना हो वो फॉर्म को फिल कर लीजिए। Thank you.